हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे साथ आपके अपने YouTube channel englishbytaniyasharma पे। मेरा नाम Taniya Sharma है और आज बच्चों मैं एक बहुत ही कंसर्निंग टॉपिक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आप लोगों से बात करने आई हूँ। कट टू कट बात करूँगी, कोई ज्ञान नहीं दूंगी, प्रैक्टिकल रखेंगे इस वीडियो को, ठीक है। प्रैक्टिकल मतलब पता है ना आपको, इस वीडियो को प्रैक्टिकल रखेंगे, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं बोलेंगे या करेंगे जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अभी आपको पता है हम लोगों के हाफ ईयरली चल रहे हैं ना, एक एक चीज़ बस मैं चाहती हूँ कि आप लोग प्लीज़ एक एक चीज़ को ध्यान से सुनो। अभी हम लोगों के हाफ ईयरली चल रहे हैं, बहुत सारे बच्चों के हो चुके हैं, बहुत सारे बच्चों के होने वाले हैं और बहुत सारों के ऑन गोइंग है, है ना। हाफ ईयरली एक ऐसी चीज़ है कि हर स्कूल अपने अकॉर्डिंग अलग-अलग कराता है, हमें नहीं पता कि भाई मतलब कब करा दे, राइट। बट हाँ, होते इसी महीने में, सितंबर अक्टूबर के महीने में ही आपके हाफ ईयरली एग्जाम्स कंडक्ट होते हैं। तो अब आप तीनों में से कोई भी कैटेगरी में हो, चाहे आपके हाफ ईयरली बेटा हो चुके हों, चाहे आपके हाफ ईयरली चल रहे हों और चाहे आपके हाफ ईयरली होने वाले हों, तीनों ही कैटेगरी के बच्चों को ये वीडियो को ध्यान से सुनना है। अब देखो, जिन बच्चों के होने वाले हैं ऑब्वियसली उनमें भी दो टाइप के बच्चे होंगे, एक जो पढ़ रहे होंगे, एक जो पढ़ना चाहते होंगे बट चाह के भी नहीं पढ़ पा रहे होंगे, है ना, या फिर उनकी प्रिपरेशन उतनी अच्छी नहीं हो पा रही होगी, तो उन्हें क्या करना है। एक वो बच्चे होंगे जिनके हाफ ईयरली हो चुके होंगे एंड अब उन्हें ही पता है कि भाई मेरे हाफ ईयरली मेरी एक्सपेक्टेशन जितने हुए हैं, या अब मुझे रियलाइज हो रहा है कि जो मैंने चाहा था या जो मैं अचीव कर सकता था वो मैं अचीव नहीं कर पाया हूँ। और जिनके चल रहे होंगे वो जैसे जैसे पेपर देके घर आ रहे होंगे उन्हें फील हो रहा होगा कि हमने किस लेवल की प्रैक्टिस करी है और किस लेवल की प्रैक्टिस की एक्चुअल में ज़रूरत थी एग्जाम में, राइट। तो इन तीनों ही चीज़ों को बोलते हैं बेटा जी सेल्फ रियलाइजेशन। सेल्फ रियलाइजेशन क्या होता है? अंदर से सेल्फ रियलाइज करना कि आपने क्या किया है। अगर आपसे आपके पेपर अच्छे नहीं जा रहे, ये, ये आपको कैसे पता? क्योंकि आप रियलाइज कर रहे हो। एक बच्चे होते हैं जिन्हें फर्क नहीं पड़ता, अबे छोड़ यार, तो अच्छा है कि आप उन कैटेगरी में एटलीस्ट नहीं हो, है ना। कुछ भी हो रहा है आपको सेल्फ रियलाइजेशन है। यहाँ तक कि मैं ये बोलूँगी अगर आप लोग नहीं पढ़ रहे हो और आपको पता है कि आप नहीं पढ़ रहे हो, तो वो भी एक तरीके का सेल्फ रियलाइजेशन है कि आप एटलीस्ट चेंज होने के बारे में थोड़ा माइनर थॉट आपके दिमाग में है कि मैं नहीं पढ़ रहा हूँ और नहीं पढ़ना इज अ बिग थिंग। अब ये जो सेल्फ रियलाइजेशन है ना, नहीं तो बेटा ये इंसान को पूरे लोएस्ट पॉइंट पे ले आती है, गिरा देती है, और नहीं तो ये इतनी ऊपर ले जाती है कि जो उसने सोचा भी नहीं होता। ये दो चीज़ें, अब इनमें से आपको इस तरफ डोलना है या इस तरफ, वो आपके हाथ में है। यानी कि मान लो लेट्स से मेरा एग्ज़ाम हुआ, ठीक है, मेरा एग्ज़ाम हुआ, मैंने अच्छा परफॉर्म नहीं करा, या मेरा एग्ज़ाम आने वाला है और मुझे पता है कि मैं अच्छे से नहीं पढ़ रही हूँ, या मेरे कुछ एग्ज़ाम हो गए और कुछ होने वाले हैं और मुझे पता है मैं नहीं बेटर कर रही हूँ, जिसकी वजह से मेरा मोटिवेशन लो है। अब नहीं तो मैं यहीं पर इसी में पड़ी रहूँगी, और क्योंकि मैं इसी में पड़ी रहूँगी तो मेरा सारा टाइम चला जाएगा और मैं यहाँ पे कभी नहीं पहुँच पाऊँगी। नहीं तो मैं क्या करूँगी, ये चीज़ मुझे रियलाइज़ हो गई और मैं वो स्टेप्स लूँगी जो मुझे यहाँ तक पहुँचाने में मदद करे, क्योंकि यहाँ पर तो मैं हो आई, राइट। मान लो एक रास्ता खराब है, आप एक रास्ते पे जा रहे हो, जा रहे हो, जा रहे हो, आपको यहाँ आकर पता चल रहा है आप गलत कर रहे हो। अब आप क्या करोगे? नहीं तो आप वहीं खड़े के खड़े रहकर सोचते रहोगे, अबे यार मैं तो कितनी आगे आ गया, कितनी आगे आ गया, कितनी आगे आ गया, अब मैं क्या करूं। और नहीं तो आप वही टाइम जो यहाँ पे सोच रहे हो वही टाइम आप गाड़ी आगे लोगे और यू टर्न मार के दोबारा से सही रास्ते पे आओगे, राइट। टाइम वही लगेगा। तो ये बस आपको चूज करना है कि आपको करना क्या है। अब अगर आपने ये चूज कर लिया है कि मैम मेरे एग्जाम हो चुके हैं, ठीक है, मैंने ये परफॉर्मेंस दी है, मुझे यहाँ पहुँचना है, तो मेरी बात को ध्यान से सुनना। या आपको लग रहा है आपके एग्जाम्स ऑनगोइंग हैं और उतने अच्छे नहीं जा पा रहे हैं जितना आपको बोर्ड का एग्जाम अच्छा चाहिए, तो भी मेरी बात ध्यान से सुनना। या आपको लग रहा है भाई मेरे एग्जाम आने वाले हैं और मैं कैसे और ज़्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकता हूँ, तो भी मेरी बात को ध्यान से सुनना। देखो, पहली बात तो डिप्रेस्ड होने की ज़रूरत हमें नहीं है। क्यों नहीं है? हाँ, हमें यहाँ पर बेटा, अगर हम यहाँ पर इस वाली कैटेगरी में ना हमें सैड फील करना चाहिए, बट सैड फील उतनी ही देर के लिए करो जितनी देर के लिए आपका टाइम वेस्ट ना हो, है ना, क्योंकि हमें और बेटर करना है। अभी हमारे पास दो मेन स्टेप्स हैं। कौन से हैं दो मेन स्टेप? एक है बेटा आपका प्री बोर्ड और एक है आपका बोर्ड। हमारा मोटिव ना इन दोनों को पार करना है, राइट। हाफ ईयरली तो ठीक है, एक ट्रायल की तरह था, इंपॉर्टेंट था, नहीं कर पाए कोई बात नहीं, ट्रायल था, बट अभी हमें प्री बोर्ड में मचाना है और बोर्ड में तो डेफिनेटली मचाना है, राइट। तो इन दोनों को हमें ध्यान में लेकर सोचना है, हम केवल यहाँ पर नहीं अटके रह सकते। तो अब मैम करें क्या? सबसे पहले जब भी एक इंसान मैस होता है, जब भी एक बच्चा मैस होता है, उसको अपना टाइम डिवाइड करना चाहिए। जो तुम दूसरों की वीडियो देखते हो ना टाइम टेबल की, कि छः से आठ ये कर लो, दस से बारह ये कर लो, पाँच से छः, वो सारी गलत है। वो तुम कभी फॉलो कर ही नहीं सकते। वो तुम दो दिन भी फॉलो कर लोगे, तुम चार दिन फॉलो कर ही नहीं सकते। मेरे से लिखवा के ले लो, सारी वीडियो गलत है वो, ठीक है। तुम्हें अपना टाइम खुद ही डिवाइड करना है, कोई नहीं कर सकता ये, ना मैं, ना कोई एक्स वाई जेड टीचर, ना कोई बहुत तुर्रम खान टीचर, ना कोई तुर्रम खान क्रिएटर तुम्हारे लिए करके दे सकता तुम्हें, ठीक है। कि तुम अपना टाइम बारह से एक तुम ये कर, अबे कोई और तुम्हें बताएगा क्या?
कि तुम भाई ग्यारह से बारह में जाके नहा कर आओ। ये इतनी सी बात तुम्हें कोई और आकर बताए, तुम्हें ये चाहिए कि बारह से दो तुम बैठ के पढ़ो, हाँ दो से तीन तुम फ्रेश हो जाओ। ये ये क्या ये क्या नॉनसेंस है? ठीक, सबसे पहले अपने टाइम को डिवाइड करो। कैसे डिवाइड करो? मान लो मैं मान के चल रही हूँ कि तुम्हारा सात से तीन अगर स्कूल में भी जाता है, यानी कि तुम्हारे आठ घंटे अगर स्कूल में जाते हैं, तो तमीज़ से बैठो पहले। अपने साथ कभी बैठे हो? कभी वो डीप टॉक्स करें अपने साथ? जो तुम्हारे अंदर से आवाज़ आएगी ना, ना तो वो ज्ञान मैं तुम्हें दे पाऊंगी, ना तो दुनिया का कोई और आदमी, बिकॉज सबसे स्ट्रॉन्ग आवाज़ तुम्हारे अंदर से ही आएगी। ठीक है, अगर मेरे को कोई काम की टेंशन होती है ना, तो वो मैं खुद ही सॉर्ट करती हूँ। मैं चाहे जाकर अपने दस दोस्तों के आगे रो लूँ कि अरे भाई मेरे पे ये काम है, फलाना है, फलू, बट वो मैं ही सॉर्ट कर सकती हूँ बच्चों, मेरे लिए कोई नहीं कर सकता। मुझे कोई नहीं बता सकता कि Taniya Sharma ये वाला टाइम टेबल फॉलो कर ले तेरी ज़िंदगी सॉर्ट हो जाएगी, नहीं, मुझे ही करना है। तो वैसे ही आप लोगों को क्या करना है कि आपका स्कूल आज आप हटा दो, ठीक है, बिल्कुल हटा दो आप अपने स्कूल आज। और आप अब देखो यार मेरे पास मैं टाइम कहाँ से निकाल सकता हूँ। और सबसे पहली बात, ये जो ऑनलाइन है, ट्यूशन है, सेल्फ स्टडी है ना, इसको भी हम साथ में लेकर चलेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ भी तो पढ़ ही रहे हैं ना। हम ऐसे नहीं बोल सकते कि मैम तीन घंटे हम ऑनलाइन क्लास लेते हैं। अरे ऑनलाइन क्लास में क्या करते हो? पढ़ते हो ना। मैम हम दो घंटे ट्यूशन जाते हैं फिर हमें पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। अभी तो ट्यूशन में क्या कर रहे हो? पढ़ रहे हो ना। अगर तुम्हें लग रहा है कि खाली तुम बैग उठाकर जा रहे हो और बकैती काट के आ रहे हो, तो आज ही ट्यूशन छोड़ दो, क्योंकि वहां जाकर तुम अपना टाइम और पैसा, पैसा तो चलो फिर भी दोबारा आ जाएगा, टाइम नहीं आएगा। तो अपना तुम लोग एक तरीके से टाइम को वेस्ट कर रहे हो वहां जाके। अब देखो करना क्या है, हफ्ते में Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे, सात दिन होते हैं हमारे पास, ठीक है। सितंबर चल रहा है, अगर आपके हाफ ईयरली भी है ना तो भी आप इन्हें फॉलो कर सकते हो, और अगर आपके हाफ ईयरली हो गए हैं तो अभी प्री बोर्ड्स हमारे दिसंबर के समय होंगे, राइट। बहुत कम बच्चों के नवंबर लास्ट में होते हैं, वरना दिसंबर में ही होंगे। तो अभी हमारे पास है दो महीने कि हम लग के तैयारी कर पाए। अब करना क्या है? करना ये कि आपके पास है बेटा जी सात दिन, आप अपना टारगेट बना लो कि भाई एक दिन में मैं दो सब्जेक्ट्स तो करूंगा ही। मैं अगर तीन बजे स्कूल से आ रहा हूं तो वहां से लेकर रात तक का टाइम आपका है। अब बेटा वो टाइम चला गया कि आप टीचर के अकॉर्डिंग पढ़ो, आप अपने अकॉर्डिंग पढ़ो। और मैं ये तब बोल रही हूँ जब मैं खुद ऑनलाइन पढ़ाती हूँ, ठीक है। मैं ये नहीं बोल रही कि आकर मेरी हर वीडियो देखो, नहीं बोल रही मैं। हर वीडियो देखनी है पर अपने अकॉर्डिंग देखनी है, ना कि, कि अगर कोई तुम्हें बोल रहा है कि आओ तो आओ, ठीक है। और अपने अकॉर्डिंग कैसे देखनी है, तुम्हें हर हफ्ते में, हर हफ्ते के जितने भी दिन है तुम्हें दो सब्जेक्ट रखने हैं, ठीक है। मान लो तुमने कोई स्पेशल ट्यूशन भी लगा रखी है, मान लो मैथ्स की तुमने ट्यूशन लगा रखी है, तो अब तुम ट्यूशन में ही कोशिश करोगे, क्योंकि तुम यहाँ दो घंटे फलाना के नहीं देकर आ रहे, दो घंटे के पैसे दे रहे हो उसको, साथ ही साथ यहाँ पे दो घंटे अपनी पूरी मेहनत लगा कर आ रहे हो, टाइम लगा कर आ रहे हो। तो कोशिश करो जो भी वो मैथ्स पढ़ा रहा है या पढ़ा रहे हैं या पढ़ा रही हैं, तुम उसमें ध्यान दो। ये नहीं है कि वहाँ यूँ बैठ कर आ रहे हो और फिर आकर तो तुम्हें इवेंचुअली यूट्यूब से ही पढ़ना है। तो अगर यूट्यूब से ही पढ़ना है तो ट्यूशन छोड़ दो, और अगर ट्यूशन वहाँ से ले रहे हो मैथ्स की तो फिर ऑनलाइन मैथ्स पढ़ने का कोई सेंस नहीं है। क्यों बोल रही हूँ मैं ये कि अभी अपना टाइम सेव करो, बस इसलिए बोल रही हूँ, ठीक है। मेरे सिर्फ कहने का मतलब यह है, अगर मैं एक ट्यूशन जा रही हूँ, वहाँ बैठ के मैं मैथ्स को दो घंटे दे रही हूँ, तो वहाँ मुझे पढ़ना है, वहाँ मुझे बकैती नहीं करनी। This is what I am trying to express. ऐसे पढ़ो, हर जगह ऐसे पढ़ो जैसे आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो। ट्यूशन में भी ऐसे ही पढ़ो जैसे सेल्फ स्टडी कर रहे हो, ऑनलाइन में भी ऐसे ही पढ़ो जैसे सेल्फ स्टडी कर रहे हो, ताकि आपको सेल्फ स्टडी के लिए एक्स्ट्रा टाइम के लिए परेशान ना होना पड़े। फॉर एग्जाम्पल, मान लो मंडे को मैंने अपना इंग्लिश और साइंस रख लिया कि मैं दो घंटे इंग्लिश पढ़ूंगी, दो घंटे साइंस। अब वो दो घंटे कोई भी हो सकते हैं। अगर मैं तीन बजे स्कूल से आ रही हूँ, तीन से चार में रेस्ट कर रही हूँ, तो अब वो दो घंटे चार से छः भी हो सकते हैं, छः से सात रेस्ट करके ये वाले सात से मेरे नौ भी हो सकते हैं। समझ में आया? वो दो घंटे कोई भी हो सकते हैं। और अगर तुम्हें ऑनलाइन क्लासेस में जाते हो, मान लो तुम इंग्लिश की क्लास में आते हो, इंग्लिश की क्लास होती है नौ बजे, तो अपना जो इंग्लिश का टाइम है ना वो रात को यहाँ पे नौ बजे से ही रखो, समझ रहे हो? नौ से ग्यारह कर लो इसको, इसको पहले कर लो, इसको अपना पहले कर लो साइंस को, कि भाई ये मैं चार से छः पढ़ूँ। मतलब कहने का क्या मतलब है कि अपनी सेल्फ स्टडी और ऑनलाइन क्लासेस को इंडल्ज करो, एक बना लो। लेट्स से आप इंग्लिश का शुरू से शुरू कर रहे हो कि मैम आज मैं दो चैप्टर करूँ, करना ही है मैम, आज मैं लेटर टू गॉड करूँगा और साथ ही साथ एक छोटी सी पोम, छोटा जो जल्दी हो जाए, क्योंकि लेटर टू गॉड चैप्टर है तो एक कविता रख लो, डस्ट ऑफ स्नो। अब क्या करना है, अब अपने अकॉर्डिंग तुम्हें ये इसको और इसको मिक्स करना है। कैसे, तुम्हें क्या करना है, सबसे पहले वन शॉट देखोगे, देखोगे कि नहीं देखोगे बताओ, यहाँ पर लिख रही हूँ। सबसे पहले अगर पढ़ाई शुरू कर रहे हो तो सबसे पहला काम क्या आता है मैम, वन शॉट देखने का आता है, राइट। तो वन शॉट के लिए हमने क्या करा भाई, हमने लेटर टू गॉड की वीडियो निकाली है ना। भले ही यहाँ पर ऑनलाइन में मैडम तुमको द प्रपोजल पढ़ा रही है, अरे अभी मत पढ़ो तुम द प्रपोजल, तुम जब अपने अकॉर्डिंग पढ़ाई कर रहे हो तो तुम उसी मैडम की लेटर टू गॉड की वीडियो देखो उस टाइम पे बैठ के, क्योंकि द प्रपोजल तुम बिल्कुल लास्ट का चैप्टर करोगे, लेटर टू गॉड तो तुमने किया ही नहीं ना। समझ रहे हो क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ कि सबसे पहले ठान लो कि मैं आज से पढ़ाई शुरू कर रहा हूँ, मेरा पहला चैप्टर ये है, अगर आपको नहीं आता, आता है तो दूसरा चैप्टर करो। पहला चैप्टर ये है, मैं खुद को एक घंटे का टारगेट दे रहा हूँ, एक घंटे में मुझे इस चैप्टर को कंप्लीट करना है। तो सबसे पहले तुम क्या करोगे, वन शॉट खोलोगे, इसकी स्पीड बढ़ाओगे, इसको 1.5x या तो अगर 2x पे समझ आता तो इस पे देखोगे।
अब जब तुमने इसको देख लिया, तुम्हारे दिमाग में बैठ गई एक एक चीज, नेक्स्ट स्टेप क्या है मैम? नेक्स्ट स्टेप है बेटा इसके क्वेश्चन आंसर्स। खुद को दो 40 मिनट्स का टारगेट कि मैं इसके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट करूंगा। एक एक पीडीएफ मैंने तुम्हें टेलीग्राम पे फ्री दे रखी है इनकी, ताकि तुम्हें ढूंढना ना पड़े, और इसी के अंदर तुम्हारे पीवाईक्यू क्वेश्चन भी इंक्लूडेड है। तो टोटल दोनों मिला के 40 से 45 मिनट में आराम से उस बच्चे को जिसे अंग्रेजी बोलनी भी नहीं आती ना, वो भी याद कर लेगा अगर वो ध्यान से बैठ के करेगा तो। इतने आसान क्वेश्चन आंसर्स हैं। तो अगर हमने ऐसे करा तो हमें अलग से ऑनलाइन के लिए कि मैम हमारी तो साइंस की क्लास होती है, अगर साइंस की क्लास होती है क्या आप साइंस पढ़ते हो? क्या जो उस एक घंटे में तुम्हारा टीचर पढ़ा रहा है क्या तुम्हें वो सारा याद हो जाता है? अगर हाँ तुम्हें सारा याद हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, इंग्लिश को कोई और टाइम दो या एसएसटी को कोई और टाइम दो। कहने का मतलब ये है केवल उन क्लासेस को अटेंड करो अभी के लिए जिसमें आपको ऐसा लगे कि हाँ भाई आपने कुछ प्रोडक्टिव सीखा है, सेल्फ स्टडी करी है। समझ रहे हो? ये नहीं है कि अगर मान लो टेंसेस आपको बहुत अच्छे से आता है, दोबारा कहीं टेंसेस की क्लास चल रही है जाके वहां बैठ गए, क्यों? क्योंकि लाइव चैट में हमारे दोस्त हैं, तो आप पूरा अपना एक से डेढ़ घंटा वेस्ट कर रहे हो। उसी एक से डेढ़ घंटे में आप साइंस के किसी चैप्टर का पार्ट या एसएसटी के किसी चैप्टर का पार्ट याद कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो तीनों को तुम रोते रहते हो ना मैम, ऑनलाइन भी होता है, ट्यूशन भी होता है, फिर सेल्फ स्टडी कैसे कर, इनको मिक्स करो। अगर मैं ट्यूशन जा रही हूँ, ट्यूशन वाली मेरे को साइंस पढ़ा रही है, तो मैं अपना ऐसे समझूंगी वहाँ जाकर कि भाई ये मेरा सेल्फ स्टडी का टाइम है कि आज मैम अगर मुझे ये चैप्टर करा रही है तो मुझे ये चैप्टर समझना ही है ताकि मुझे वापस इसमें बैठ के मेहनत ना करनी पड़े। समझ में आ रहा है? तो ऐसे वीक में हर किसी को अपने दो सब्जेक्ट दो। लेट्स से यहाँ पर अगर इंग्लिश और साइंस है, यहाँ पे अपना एसएसटी और मैथ्स रख लो। वेंसडे को अपना फिर तुम लोग इंग्लिश और साइंस रखो, ठीक है। और कोशिश करो एटलीस्ट एटलीस्ट बैठकर एक एक चैप्टर तो करो। अगर चैप्टर बहुत बड़ा है तो ठीक है, कोई बात नहीं, दो दिन मान लो आपकी साइंस का चैप्टर बहुत बड़ा है तो आपने आधा पार्ट उसका मंडे को किया, आधा पार्ट आपने वेंसडे को किया, आपका चैप्टर हो गया, आपको भटकना नहीं पड़ा। बट खुद को टाइम वाइज मत पढ़ो। मैम कितने बजे तक क्लास होगी, मैं कितने बजे तक सेल्फ स्टडी करूं, दो से चार, क्या चार बजे होते क्या उठ जाओगे, या दो बजे क्या तुम डॉट बैठ जाओगे? अपना हमेशा टॉपिक वाइज पढ़ो, ठीक है, क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। अपना टॉपिक वाइज पढ़ो कि मैं जितना भी पढ़ रहा हूँ मेरे दिमाग में बैठ रहा है। अगर तुम्हें रात में पढ़ाई होती है तो अपने नौ से ग्यारह, साढ़े ग्यारह तक का, बारह तक का अपना स्लॉट फिक्स रखो। बारह बजे भी सो, आराम से आदमी साढ़े छः सात बजे उठ जाता है, सात घंटे की नींद बेटा बहुत होती है, ठीक है। और किसी के माँ बाप मना नहीं करते अगर वो जेन्युइनली फ़ोन में पढ़ रहा है तो, कुछ और कर रहा है फिर मैं गारंटी नहीं दे सकती।
समझ में आ रहा है? तो सबसे पहले बैठ के क्या करो, सबसे पहले अपना टाइम डिवाइड करो, उसके बाद अपने सिलेबस की एक लिस्ट बनाओ, ताकि आप लोगों का जो दिमाग है ना वो क्लियर रहे कि हमें कितना करना है। हर सब्जेक्ट की सिलेबस की एक एक लिस्ट बनाओ, हर सब्जेक्ट की, कि भाई मेरे पास इतना है, ये ये चैप्टर जो है उन्हें ग्रीन से ग्रीन पार्क्स ग्रीन पेन से मार्क कर लो, ये ये चैप्टर मुझे आते हैं उन्हें रेड से मार्क कर लो, ये ये चैप्टर मुझे करने हैं ऑन प्रायोरिटी। ठीक है, अब उसके बाद क्या करोगे, ये जो मैंने बताया अपना एक शेड्यूल बनाओगे, ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना, एक हफ्ते का, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग। और बाकी नहाऊंगा कब, धोऊंगा कब, ये नहीं, ठीक है, मैं पढ़ूंगा कब, मेरे पास कौन सा स्लॉट फ्री है। अगर मेरे ट्यूशन में कुछ काम का नहीं है तो मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, अगर मेरी ऑनलाइन क्लास में आज कुछ काम का नहीं है तो मैं नहीं जाऊँगा, मैं घर पे बैठ के अपनी सेल्फ स्टडी करूँगा। समझ पा रहे हो? बहुत बार ऑनलाइन में ही टीचर्स क्या करते हैं, सेम टॉपिक पढ़ाते हैं। मैं खुद बता रही हूँ कि मैं एक टीचर हूँ, सेम टॉपिक क्यों पढ़ाते हैं? ताकि बच्चे की रिविजन हो। अगर आपको लग रहा है आपका वो टॉपिक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आप लोग क्या करोगे, आप लोग प्लीज़ अपने डिफरेंट टॉपिक पे ध्यान दोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अपनी बात करूँ, मैंने आपको सारे चैप्टर के वन शॉट डाल रखे हैं सारे, और मान लो लाइव क्लास में मैं आपको आज कुछ अलग चैप्टर पढ़ा रही हूँ, ठीक है, मान लो मैं आपको टाइगर इन द जू पढ़ा रही हूँ और आपको अभी उससे पहले की ही जो हमारी कविताएं हैं जैसे कि fire and ice, dust of snow, वही आपको नहीं आता, तो आप टाइगर इन जू बैठ के क्या करोगे, टाइगर इन द जू में बैठ के बताओ क्या करोगे आप? तो आप बेहतर है कि आप उस टाइम पे, नहीं तो अगर आप क्लास में आ रहे हो तो आप फिर इतने कंसंट्रेशन से पढ़ो कि टाइगर इन द जू पूरा दिमाग में बैठ जाए, ताकि बाद में टाइगर इन द जू ना पढ़ना पड़े। और नहीं तो आप अगर एम ही आ रहे हो मस्ती करने के लिए, तो आप उस टाइम को अपना डस्ट ऑफ स्नो या फायर और आइस या नेल्सन मंडेला में लगाओ। This is what I am trying to explain. इससे आपका टाइम बचेगा। समझ में आ रहा है? जैसे जब मैं मेरे मास्टर्स के लिए प्रिपेयर कर रही थी तो मेरे पास इतनी सारी किताबें थी जो मुझे ख़त्म करनी थी, ठीक है, इतनी सारी किताबें थी मेरे पास, और मैंने एक, एक से डेढ़ हफ्ते के लिए एक कोचिंग भी ज्वाइन किया था ऑनलाइन ही, देखने के लिए कि इनिशियली पढ़ाई कैसे होती है। अब उस कोचिंग में वो जो भी पढ़ाते थे मेरे दिमाग के ऊपर से जाता था, बट क्योंकि पैसे दिए थे तो मुझे अटेंड करना था, तो मैं क्या करती थी, मैंने उसको करना बंद कर दिया। मैंने बोला this is waste of time, ऐसा फिर भी आ जाएगा बट टाइम नहीं आएगा दोबारा। तो मैंने क्या करा, मैंने अपने अकॉर्डिंग पढ़ाना शुरू करा, पढ़ना शुरू करा। एंड इवन इफ अगर वो कोचिंग में काम का भी पढ़ाते तो भी मैं अपने अकॉर्डिंग ही पढ़ रही होती उस टाइम कि भाई अभी ये चैप्टर वन है, अगर हाँ मेरी कोचिंग में चैप्टर वन चल रहा है तो मैं ध्यान दूंगी, ताकि मुझे दोबारा, अभी कोचिंग में भी चल रहा है फिर मुझे दोबारा भी ना बैठ का बैठ के करना पड़े, इतने अच्छे से मैं उस चीज़ को पढ़ लूँगी। तो एक ही बार में उस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करो ताकि बार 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 सेम लूप में आप लोग ना घूमो। जब आप अपने अकॉर्डिंग, अब ऑनलाइन आपके अकॉर्डिंग मत चलाओ, मतलब बेसिकली मेरे कहने का मतलब है अपने अकॉर्डिंग क्लासेस को चूज़ करो। क्लासेस आपको चूज़ नहीं करेंगे कि यहाँ आ जाओ वहाँ आ जाओ।
Got it? I hope थोड़ा सा सेंस बन रहा है जो मैं बोलने की कोशिश कर रही हूँ। तो यहाँ पर हर वीक में, हर वीक में एटलीस्ट अपने दो सब्जेक्ट्स। अब यहाँ से मान लो मैंने यहाँ पर क्या करा, इंग्लिश दिया और साइंस दिया। नेक्स्ट मैंने वेंसडे को इंग्लिश और साइंस दिया, ताकि मेरे जो यहाँ पर दो सब्जेक्ट है एसएसटी और मैथ्स, उन्हें भी प्रॉपर टाइम मिले। बच्चे क्या करते हैं, अगर एसएसटी पढ़ रहे हैं तो एसएसटी पढ़ते जा रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं तो मैथ्स ही पढ़ते जा रहे हैं, इंग्लिश पढ़ रहे हैं तो इंग्लिश ही पढ़, नहीं। जैसे आपकी स्कूल में क्लासेस होती है ना कि एक घंटे की, एक घंटे की, एक घंटे, वहाँ तो घंटे वाइज होती है, आपको टॉपिक वाइज करना है कि भाई इंग्लिश का एक टॉपिक है मेरा, एक पोम है, वो मैं कर लूँगी। उसके बाद मेरा जो ये साइंस का चैप्टर है ना, साइंस के चैप्टर को क्या करो आप अपने टॉपिक वाइज बांट लो, क्योंकि बड़े चैप्टर होते हैं एसएसटी में, बड़े चैप्टर है, टॉपिक वाइज बांट लो। अगर दस टॉपिक है एक चैप्टर में तो मैं ये पांच टॉपिक आज करूँगी, पांच टॉपिक मैं परसों कर लूँगी। इससे आपका चैप्टर कंप्लीट होना शुरू हो जाएगा। वो रफ्तार, ये जो दिमाग में मैस है ना, कैसे करे, क्या होगा सैम्पल पेपर, अभी मत करो भैया सैम्पल पेपर अगर अभी आपका सिलेबस ही नहीं है तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बेटा जी आपको फॉलो करनी है। सिलेबस की एक लिस्ट बनाओ, चैप्टर्स को करने का सही तरीका क्या है, जिस भी टीचर से समझ में आता है। वन शॉट देखो, स्पीड बढ़ाओ वन शॉट की, ठीक है। अगर एक घंटे का वन शॉट है, चालीस मिनट का वन शॉट है ना, तो वो बीस से पच्चीस मिनट में हो जाएगा, ठीक। उसके बाद फोकस करो अपने क्वेश्चन आंसर्स पे, एनसीईआरटी क्वेश्चन आंसर्स पे और अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आंसर। ये सुनने में बहुत बड़ा लग रहा है, बट अगर खुद को टारगेट दोगे ना, टाइमर लगा लोगे कि भाई तेरे पे ढाई घंटे हैं, ठीक है, टू पॉइंट फाइव आ रहे हैं, इसमें कर करना है, इतना अगर स्ट्रिक्ट हो जाओगे खुद के साथ तो देखोगे कि कर पा रहे हो। एंड विद इन टू मंथ्स आपको पता भी नहीं चलेगा क्या करना है, है ना, इतनी ऊपर जा चले आओगे तुम लोग। तो बेसिकली रेदर देन क्राइंग कि हर सब्जेक्ट को कैसे मैनेज करें, हर सब्जेक्ट को साथ में लेकर चलो। एक दिन में एटलीस्ट दो सब्जेक्ट से कुछ तो करना है, स्टार्टिंग में भले ही कम पार्ट हो बट करना है। अगर आज एसएसटी के दस टॉपिक है ना तुम्हारे एक चैप्टर में, हेडिंग्स होती है ना मोटी मोटी, वो टॉपिक्स है, राइट, तुम दो कर लो बट तुमने कुछ तो किया। एसएसटी के साथ साइंस कर लो या इंग्लिश कर लो या मैथ्स कर लो, कुछ भी कर लो। मैथ्स की एटलीस्ट एक चैप्टर की दो एक्सरसाइज तो आज मैं करूंगा, ठीक है। अब डिनर कर रहा हूँ, डिनर में दो घंटे लगा कर आ रहा हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। करने वाला बंदा बीस, पंद्रह से बीस मिनट में भी कर लेता है डिनर, है ना, कि मम्मी मेरा डिनर हो गया, मैं थोड़ा सा दिमाग फ्रेश हो गया, चलो बैक टू स्टडी। तो वो उस लेवल का हार्डवर्क अभी इस वक्त चाहिए, फालतू की चीज़ें नहीं चाहिए इस वक्त, ठीक है। स्टार्ट डूइंग दिस। दो चीज़ें दोबारा बता रही हूँ, मेन है। सबसे पहले अपना टाइम बांटो, दूसरा अपने सिलेबस की लिस्ट बनाओ। देखो कहाँ कहाँ से एक मिनट निकाल पा रहे हो। अगर जिन बच्चों को सुबह जल्दी उठने की आदत है, छः से सात वाला स्लॉट जो है वो भी तुम मैनेज कर सकते हो, है ना। क्योंकि इंग्लिश में क्या होता है, इंग्लिश में तुम्हारे पास चार सेक्शंस होते हैं। मैं हमेशा बोलती हूँ बच्चों को, बच्चे हल्के में लेते हैं, चार सेक्शंस हैं इंग्लिश के, राइट। तुम्हारे पास तुम्हारा रीडिंग है, राइटिंग है, ग्रामर है और लिटरेचर है। अब इन चारों को तुम इकट्ठे तो पढ़ नहीं सकते, लिटरेचर को ही तो पढ़ोगे ना, लिटरेचर को ही तो इस तरीके से पढ़ोगे जो मैंने बताया, बाकी तीन का क्या, तो अर्ली मॉर्निंग उठ के रीडिंग पैसेज रोज सॉल्व करने की आदत डालो। रोज़ भी नहीं तो एटलीस्ट हफ्ते में तीन से चार रीडिंग पैसेज तो सॉल्व करो। ये अपना ऐसे बना लो जैसे रोज सुबह उठ के ब्रश करते हैं ना, आदत है वैसे। इसे पढ़ाई में मत काउंट करो। राइटिंग हो गया, स्कूल में जो भी फ्री पीरियड है उसमें बैठ के एग्जाम्पल पढ़ो, ये पढ़ाई नहीं है, इसके लिए घर आकर कोई एक्स्ट्रा घंटा टाइम नहीं निकालना। बट ये कैसे साइड में तुम्हारा कंप्लीट होता जाएगा, होता जाएगा, होता जाएगा, तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। समझ रहे हो? ग्रामर में रोज रात को सिर्फ दस मिनट दो और क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। क्वेश्चन तुम्हें खुद से नहीं मिल रहे, मैंने कल बुक सजेस्ट करी थी, बुक भी नहीं लेनी है तो भाई मैंने तुमको वो बताया था कि मेरी क्लास में मैं तुम्हें टॉप फिफ्टी, टॉप हंड्रेड इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करा देती हूँ कि उसे ही देख लो, बस दस मिनट की क्लास देख लो, जहाँ दस क्वेश्चन हो गए क्लास रोक दो, फिर अगले दिन देख लो। समझ रहे हो? तो ये तीन सेक्शंस तो तुम्हारे वैसे ही हो जाएंगे, तुम्हें अलग से टाइम नहीं निकालना है इसके लिए। लिटरेचर के लिए टाइम निकालना है तो यहाँ पर तुम इसके अंदर लिटरेचर को अपना लेकर चलो। Got it? सो सबसे पहले make a list, divide your time, उसके बाद स्टार्ट प्रैक्टिसिंग टू सब्जेक्ट्स एक दिन। ऑल राइट, इसके अलावा भी अगर किसी को कोई डाउट है, कोई दिक्कत है, so do let me know in the comment section. अगर अभी तुम लोगों ने ये सब कर लिया, ये मेहनत कर ली, तो यहाँ पर प्री बोर्ड में और यहाँ बोर्ड में दिक्कत नहीं होगी। प्री बोर्ड तक हम प्रो हो चुके होंगे, राइट right? अगर तुम लोग अपना नवंबर तक भी सिलेबस कंप्लीट कर लेते हो ना, तो ये जो सैम्पल पेपर आ रहे हैं, ये जो एडिशनल प्रैक्टिस पेपर आ रहे हैं, जो तुम लोग करने जा रहे हो ना, ये एडिशनल प्रैक्टिस पेपर और ये फलाना करो, बहुत अच्छी बात है, बट वो करने से पहले, उन क्लासेस को अटेंड करने से पहले एक बार खुद से पूछो, क्या मेरा सिलेबस कंप्लीटेड है, क्या मुझे चीज़ें अच्छे से आती हैं, क्या मुझे ये प्रैक्टिस पेपर की वीडियो दोबारा देखनी पड़ेगी? अगर मन बोल रहा है ना हाँ देखनी पड़ेगी, अभी तो तभी देखी हो ना, अभी क्यों देखकर अपना टाइम वेस्ट कर रहा है, अभी तो इस टाइम में अपने दो चैप्टर पढ़ ले। समझ रहे हो? अगर तुम सैम्पल पेपर, चलो सैम्पल पेपर मैं समझ सकती हूँ कि अभी तो हाफ ईयरली में आधा ही सिलेबस आ रहा है, तो जो जो तुम्हारे उसमें आ रहा है तुम सैम्पल पेपर, बट जो एडिशनल प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं, है ना, अभी सितंबर से ही करोगे उनको, तुम एक बार खुद दिमाग लगाओ, अभी से कर लोगे, चलो कर भी लो जिन बच्चों की अच्छी प्रैक्टिस है, बट जिनको पहला चैप्टर ही नहीं आ रहा ढंग से, या दूसरा नहीं आ रहा, तीसरा नहीं आ रहा, वो प्रैक्टिस पेपर वाली क्लासेस में जाके क्या करोगे ये बताओ मेरे को। ये क्या कोई सेंस है ये? मैं अपने लिए भी बोल रही हूँ ये, ठीक है? तो please start doing these things at least, ताकि हमारा प्री बोर्ड तक सिलेबस कंप्लीट हो। जिस भी सब्जेक्ट में कमज़ोर हो उसके हर सेशन को अटेंड करो, हर चीज़ों को अटेंड करो, बट मेक श्योर अगर ऑनलाइन आ रहे हो तो फिर अपने टीचर के साथ ही पढ़ के जाओ। ऐसे नहीं ऑनलाइन की डेढ़ घंटे की क्लास लेने के बाद भी वो टॉपिक नहीं आता, फिर ऑनलाइन क्लास लेने का क्या पॉइंट है?
ठीक है? तो that's it for today. I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। स्टिल अगर कोई डाउट है, स्टिल अगर टाइम मैनेज नहीं हो रहा, टाइम मैनेज मुझे नहीं लगता इसके बाद नहीं होगा, बट तब भी आपके मन में कोई शंका है, कोई जेन्युइन डाउट है, मैं उसका कमेंट सेक्शन में रिप्लाई करूंगी, पुट इट डाउन, ठीक है। बट यही जो मैंने बातें बोली है उसी को दोहरा के पूछोगे तो मैं रिप्लाई नहीं करूँगी। तो अगर कोई जेन्युइन चीज़ है मन में जो अभी भी इतनी बातें सुनने के बाद भी तुम्हें बॉदर कर रही है तो मुझसे पूछो, I am there to help. Okay, चलो, thank you so much everyone, I will see you guys later, bye bye, take care.